हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Yashasvi and welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम अपकमिंग Valentine's day के लिए कुछ हेयर स्टाइल्स देखने वाले हैं, तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहला जो hairstyle है वो है ट्विस्टेड heart hairstyle. यहाँ पर हर एक hairstyle मैंने हीटलेस बनाया है, यानी कि मैंने यहाँ पर किसी भी टूल का यूज़ नहीं किया है। सबसे पहले तो हम जैसे हाफ पोनी लेते हैं वैसे ही ले लेना है। मेक श्योर कीजिए कि आपके बालों में कोई भी गूंज ना हो। उसके बाद रबर बैंड की मदद से हमें उसे सिक्योर कर लेना है। बीच में से थोड़ा जगह बनाना है और पोनी टेल को उसी जगह में से निकालना है और वापस से हमारा जो पोनी टेल है उसे टाइटली सिक्योर करना है। अब जो पोनी टेल है उसे दो पोर्शन में डिवाइड कर दीजिए और उसके बाद हर एक पोर्शन को आपको ट्विस्ट करने जा, करते जाना है। जितना आप ट्विस्ट करते जाएंगे उतना ही ये hairstyle ज़्यादा अच्छा लगेगा। बाद में एक और रबर बैंड की मदद से हम उसे सिक्योर कर लेंगे। यहाँ पर हार्ट थोड़ा सा क्यूट सा लगे इसलिए मैंने दो रेड फ्लावर्स यूज़ किए हैं। तो रेडी है हमारा hairstyle. सेकंड जो hairstyle है वो भी मैंने हार्ट शेप में ही क्रिएट किया है और उसका नाम है साइड braid hairstyle. यहाँ पर सबसे पहले हमें बालों को साइड पोर्शन में डिवाइड कर देना है और उसके बाद हम जैसे रेगुलर चोटी बनाते हैं वैसी ही यहाँ पर हमें दो चोटी बनानी है। आपके बालों का जैसा ग्रोथ होगा उस हिसाब से आपको यहाँ पर दो चोटी बनानी है। तो आप उस हिसाब से चोटी बनाइएगा कि जो हार्ट जो है वो एग्जैक्टली कान के पीछे बनेगा तो ज़्यादा सुंदर दिखेगा। यहाँ पर दोनों ही चोटी बना लेने के बाद हमें चाहिए बॉबी पिन्स, क्योंकि इस चोटी को हमें हार्ट शेप देना है। तो पीछे वाला जो चोटी है उसे हमें अंदर की ओर लाना है और आगे वाला जो चोटी है उसे भी एक राउंड लेके हमें अंदर की ओर ले जाना है। अगर आप वीडियो में देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि मैं क्या कह रही हूँ। तो दोनों ही braid को जब हम अंदर की साइड ले जाएंगे तो आपको एक हार्ट का शेप दिखाई देगा। नाउ नीचे का जो पोर्शन है उसे हम एक ही रबर बैंड से सिक्योर कर लेंगे। अगर आपको लगे कि और एक बॉबी पिन का ज़रूरत है तो आप उसे भी लगा सकते हैं। तो रेडी है हमारा hairstyle. थर्ड जो hairstyle है वो है हाफ braid हार्ट। ये भी मैंने हार्ट शेप का ही hairstyle क्रिएट किया है। ये बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें हाफ पोनीटेल बनाना है, जैसे कि हमने आगे की hairstyle में बनाया था।
सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पर हाफ पोनीटेल बना लेना है और उसे सिक्योर कर लेना है। यहाँ पर बीच में से हमें थोड़ा सा जगह बनाना है, वापस से हमें नीचे से ऊपर की ओर अपने पोनीटेल को ले जाना है और पोनीटेल को सिक्योर कर देना है। नाउ पोनीटेल को दो पोर्शन में हम डिवाइड कर लेंगे और अब इस बार यहाँ पर ट्विस्ट करने की जगह हम दो चोटी बना लेंगे। ये जो हार्ट है वो मेरा सबसे फेवरेट है क्योंकि जब चोटी बनाकर उसे हम नीचे की ओर अटैच कर देंगे तो प्रॉपर एक हार्ट का लुक हमें मिल जाएगा। यहाँ पर अगर आप चाहें तो फ्लावर यूज़ कर सकते हैं, अगर फ्लावर यूज़ नहीं करना है तो और कोई भी डेकोरेटिव आइटम्स जैसे कि बो है या तो फिर पर्ल है, ऐसा कुछ भी यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। ऐसा कुछ यूज़ नहीं करेंगे तभी भी ये हार्ट उतना ही ब्यूटीफुल लगेगा। मैं यहाँ पर मेरे पास एक ऑलरेडी बो था वो यूज़ कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना प्यारा एंड क्यूट सा हार्ट रेडी है। ये इस वीडियो का आखिरी hairstyle है और यहाँ पर मैंने हार्ट नहीं बनाया है, एक रैंडम hairstyle बना दिया है जो काफ़ी ही इजी है, क्यूट सा है। आपको सबसे पहले बालों को दो पोर्शन में डिवाइड कर देना है और दो हाफ चोटियाँ बना लेनी है। उसके बाद आगे जैसे हमने पहले भी बीच में से गैप बनाकर वो चोटियाँ को निकाला था, वही प्रोसेस को इधर रिपीट करना है। और उसके बाद जो दो फ्लावर्स जो कि मैंने पहले यूज़ किए थे उसी को मैंने यहाँ पर अटैच कर दिया है। अगर आप एक टीनेज या तो कॉलेज गर्ल है तो ये hairstyle आप पर बहुत ही अच्छा लगेगा। valentines day के लिए भी ये बेटर है। अगर valentines day नहीं भी है तभी भी ये एकदम दो मिनट में बनने वाला क्यूट सा hairstyle है। तो इन सारे hairstyle में से आपको कौन सा hairstyle सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपका प्यार और आपकी कमेंट से ही मुझे नए नए वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो आपसे बहुत ही जल्द मुलाकात होगी। Bye bye, take care, happy Valentine's day.